नमस्कार, आज हम अभ्यास तीन पॉइंट एक के सवालों को हल करेंगे। पिछले हमने दो अभ्यास दो पॉइंट एक, दो पॉइंट दो, दो पॉइंट तीन यानी अभ्यास पूरी दो कंप्लीट की थी, उसमें हमारी थी जोड़े। अब इसमें इबारती घटाव है। इसमें पहला प्रश्न है, इसमें हम घटावों को पूर्ण करेंगे। जैसे पहला प्रश्न है, आशा के पास अट्ठानवे आम थे, यानी एक आशा नाम की लड़की है, उसके पास अट्ठानवे आम थे, उनमें से उसने पैंसठ आम बांट दिए, यानी उसने पैंसठ आम किसी को बांट दिए। तो बताओ अब उसके पास कितने आम बचे? अब ये हम सवाल को हल करेंगे। जैसे एक जैसे एक आशा नाम की लड़की है, उसके पास कुल कितने आम थे? अट्ठानवे आम। कुल आम कितने थे? अट्ठानवे। कितने थे? अट्ठानवे। तो उसने आम कितने बांट दिए? पैंसठ आम बांट दिए। कितने आम बांट दिए? पैंसठ। इकाई के नीचे इकाई और ढाई के नीचे ढाई, ये हमारे उसने बांट दिए पैंसठ आम। तो अब हमें क्या करना है, इसकी घटाव करनी है, यानी उसके पास कुल शेष कितने आम बचे। तो शेष में हम क्या करते हैं, घटाव करते हैं। घटाव जैसे आठ में से हमने पाँच निकाल दिए, कितने निकाले? आठ में से पाँच। तो आठ में से पाँच निकल निकाल दिए तो कितने बच गए पीछे? तीन। आठ, आठ में से पाँच निकले तो कितने बच गए? तीन। और ये कितने हमारे? नौ। नौ में से छः निकल गए, पीछे कितने बच गए? तीन। ये हमारे भी तीन बच गए। तो आशा के पास कुल कितने आम बच गए? तैतीस। आशा के पास कितने आम बचे? देखो, आशा के पास शेष आम बचे कितने बचे? तैतीस। ये हमारा एक सवाल हो गया। हाँ, उसी प्रकार हम दूसरा सवाल करेंगे कि रामू के पास सत्ताईस बकरियां थी। रामू के पास कितनी बकरियां थी? सत्ताईस। और उसने तेरह बकरियों को बेच दिया। तो बताओ रामू के पास कुल कितनी बकरियां बची? तो रामू के पास कुल कितनी, रामू के पास कितनी बकरियां थी? सत्ताईस बकरियां थी। कितनी बकरियां थी? सत्ताईस बकरियां। बकरियां। तो उसने कितनी बकरियां बेच दी? तेरह बकरियां बेच दी। कितनी बकरियां? तेरह। तो अब हम यहाँ पे इसको भी हल करेंगे। जैसे सात में से तीन निकाल दिए, सात में से तीन निकले कितने बच गए बताओ? चार। और दो में से एक निकाल दिया, यानी दो में से एक कम हो गए तो कितने बच गए? एक। तो अब आपको पता चला कि रामू के पास कुल कितनी बकरियां बची। रामू के पास हमारे पास चौदह बकरियां बची। कितनी बकरियां बच गई? चौदह बकरियां।
ये हम हाँ उसी प्रकार हमने दो सवाल किए, उसी प्रकार हम एक तीसरा सवाल है, जैसे देखो, एक विद्यालय को अड़सठ झाड़ियाँ दी गई, यानी एक विद्यालय है उसमें अड़सठ झंडियाँ, क्या थी? झंडियाँ दी गई, उनमें से अड़चास झंडियाँ बच्चों को बांट दी, तो बताओ अब कितनी झंडियाँ बची? यानी कुल झंडियाँ विद्यालय को कितनी मिली? अड़सठ थी, उनमें से अड़चास बच्चों को दे दी, तो बताओ अब उसके पास कितनी झंडियाँ बचेगी? तो अब हम क्या करेंगे इसमें, ये देखो तीसरा सवाल, विद्यालय को झंडियाँ दी, कितनी दी? अड़सठ, और कुल थी अड़सठ झंडियाँ, तो बच्चों को कितनी बांट दी? अड़चास झंडियाँ। तो अब इसको हम साधारण से घटाव कर देंगे, जैसे आठ में से आठ निकल गए, आठ में से आठ घटा दिए, पीछे कितने बच गए? जीरो। छः में से चार गए, दो, छः में से चार निकाल दिए हमने तो कितने बच गए? दो। तो कितनी झंडियाँ बची? दो। विद्यालय में कुल कितनी झंडियाँ बच गई? बीस। उसी प्रकार ये हमारा चौथा प्रश्न है, एक व्यापारी के पास अड़सठ बोरी मक्का थे, उनमें से उसने चौपन बोरी मक्का बेच दिया, तो बताओ व्यापारी के पास कुल कितने बोरी मक्का बचे? एक व्यापारी है, उसके पास कितने बोरी मक्का थे? अड़सठ बोरी मक्का थे, उनमें से चौपन बोरी उसने मक्का को बेच दिया। तो अब से बताना है कि उस व्यापारी के पास कितने बोरी मक्का बचे। तो जैसे मक्का कितने बोरी थे कुल? अड़सठ बोरी। कितने बोरी थे? अड़सठ बोरी मक्का थे, और बेच दिए, मक्का बेच दिए। कितने बोरी बेच दिए उसने? चौपन बोरी बेच दिए, चौपन। तो शेष कितने बचे? शेष मक्का बचे। अब जैसे आठ में से चार निकाल दिए, आठ में से चार निकल गए, यानी आठ में से हमने चार निकाल, पीछे कितने बच गए? चार। और छः में से पाँच गए, पीछे कितने बच गए? एक। तो ये हमारे कितने हो गए? अड़सठ में से चौपन को बेच दिया तो पीछे चौदह बोरी मक्का रह गया। किसके पास? व्यापारी के पास। उसी प्रकार ये हमारा पांचवा सवाल है, पंचायत के द्वारा विद्यालय में अट्ठावन पौधे लगाने को दिए गए, यानी इस पंचायत है, पंचायत से विद्यालय को अट्ठावन पौधा लगाने को दिए गए, उनमें से छियालीस पौधा लगा दिए, तो बताओ अब उसके पास कुल कितने शेष रहे? तो ये घटाव आपको स्वयं करना है। जैसे अट्ठावन पौधे, अट्ठावन पौधे लिखे, फिर उनमें से आपको छियालीस पौधों को नीचे लिखना है अट्ठावन के नीचे, फिर उनमें से उसको घटा देना है, शेष कितने बचते हैं वो आपको स्वयं को करना है। कल हम अध्याय तीन पॉइंट दो को करेंगे। धन्यवाद।